Hello guys, welcome to the new lecture of the magnetic circuit. अगर इससे पहले आपने Magnetic Circuit के प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हुए हैं तो प्लीज़ उनको देख लीजिए ताकि आपके बेसिक कंसेप्ट जितने हैं वो सारे के सारे क्लियर हो जाएं। यहाँ हैं वो सारे के सारे क्लियर हो जाएं। यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक कि inductor अपने अंदर एनर्जी स्टोर करता है और वो कितनी एनर्जी स्टोर करता है। ठीक है, तो inductor सबसे पहले तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि inductor है क्या। लास्ट लेक्चर में मैंने बताया हुआ था कि inductor क्या होता है। inductor को इस तरह से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं और इसके ऊपर एल लिखा होता है। इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, ये कॉइल की एक प्रॉपर्टी होती है इंडक्टेंस, जो कि हमको ये बताती है कि वो करंट में होने वाले चेंज को किस तरह से अपोज कर रहा है। यानी कि इंडक्टेंस जो होता है वो किसी भी कॉइल की प्रॉपर्टी होती है जो कि करंट में होने वाले चेंज को अपोज करता है। अगर किसी भी कॉइल में करंट का चेंज हो रहा है तो जो कॉइल को अपोज करेगा, जो करंट को अपोज करेगा, उसको, उस प्रॉपर्टी को हम लोग बोलते हैं इंडक्टेंस। ठीक है, और इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, और ये एक inductor है और इसके ऊपर एल लिखा होता है। इसकी यूनिट जो होती है वो हेनरी होती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि inductor जो होता है, नॉर्मल सी बात है, जब मैंने लास्ट टाइम बताया था तो inductor बनाया कैसे जाता है, कोई भी हम आयरन की कोर ले लेते हैं और उसके ऊपर इस तरह से तार को लपेट देते हैं। ठीक है, इससे हमारा क्या बन जाता है, inductor बन जाता है। अब नॉर्मल सी बात है, जब इसमें हम आई को फ्लो कराएंगे तो इसकी खुद की क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड होगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, अगर आपसे कोई पूछे कि inductor जो एनर्जी स्टोर करता है वो कौन सी फील्ड में स्टोर करता है, तो मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी को स्टोर करता है। ठीक है, एक्चुअल में जो inductor हम लोग बनाते हैं वो इस तरह से बनाते हैं कि किसी भी आयरन के कोर में इस तरह से हम तार को लपेट देते हैं और इसमें करंट फ्लो कराते हैं। ठीक है, लेकिन जब हम सर्किट में इसको रिप्रेजेंट करते हैं तो इसका सिंबल जो बनाते हैं वो कुछ इस तरह से कॉइल का सिंबल बनाते हैं और इसके ऊपर इसका इंडक्टेंस एल लिखा होता है। तो नॉर्मल सी बात है, यहाँ पर जो इंडक्टेंस होगा या inductor होगा इसकी खुद की क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड होगी। तो इसमें जो एनर्जी स्टोर होगी वो कौन सी फील्ड में होगी, मैग्नेटिक फील्ड में होगी। ठीक है, तो एक बात सोचने वाली है कि जब inductor करंट में होने वाले चेंज को अपोज करता है तो इस बैटरी को, इस करंट को बिल्डअप करने के लिए कुछ ना कुछ क्या करना पड़ेगा, वर्क डन करना पड़ेगा। ठीक है, क्यों? उसका रीज़न है, पहले जब हम जैसे ही हम बैटरी इसमें अप्लाई करेंगे तो तुरंत इसमें करंट तो आ नहीं जाएगी। पहले स्टार्टिंग में करंट क्या होगी, ज़ीरो। ठीक है, और मान लेते हैं इसकी फाइनल वैल्यू हमको बनानी है दो एम्पियर। ठीक है, तो करंट को जीरो से दो एम्पियर तक जंप करने में करंट का क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि स्टार्टिंग में जैसे ही आप यहाँ पर बैटरी अप्लाई करेंगे तुरंत यहाँ पर करंट बिल्डअप नहीं हो पाए। क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में करंट क्या होगी, ज़ीरो होगी। और मान लेते हैं हमको इसमें करंट फ्लो करानी है दो एम्पियर, तो जीरो से दो एम्पियर के बीच में करंट का क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर करंट का चेंज होगा जब, तो इसको अपोज करने के लिए कौन बैठा हुआ है, inductor यहाँ पर बैठा हुआ है। क्योंकि इंडक्टेंस प्रॉपर्टी क्या कहती है, इंडक्टेंस प्रॉपर्टी ये कहती है कि वो करंट के चेंज को क्या करेगा, अपोज करेगा। अब यहाँ पर जब inductor इस करंट के चेंज को अपोज करेगा तो उसके अगेंस्ट में वर्क डन करना पड़ेगा। किसको, बैटरी को वर्क डन करना पड़ेगा। यही वर्क डन हमारा इसमें एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा कि एनर्जी किस तरह से inductor में स्टोर होती है। तो यहाँ पर देखिएगा ये लिखा हुआ है जो चीज़ मैंने एक्सप्लेन की हुई है, source has to work against the induced EMF to build the current. ठीक है, क्योंकि इंडक्टेंस की प्रॉपर्टी होती है कि वह करंट के चेंज का अपोज करता है, तो इस बैटरी को क्या करना पड़ेगा, वर्क डन करना पड़ेगा। ठीक है, because the property of inductance says that it oppose the change in current. ठीक है, वही जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। This work done is called energy and stored in inductor. यही जो आपको वर्क डन करना पड़ेगा इस बैटरी को, ये हमारी एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाएगा। ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड में इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। अब वोल्टेज किसी भी inductor का अभी मैंने लास्ट टाइम पे भी बताया था, V बराबर होता है L D I by D T. अगर हम पावर की बात करेंगे तो P बराबर होता है V into आई। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें V into आई में V की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे, इस वाले एक्सप्रेशन में यहाँ पर V put कर देंगे और I तो है ही है, तो यहाँ पर P बराबर बन जाएगा L into I into D I upon D T. ठीक है, अब आपको पता होना चाहिए कि जो वर्क डन होता है ये भी एक तरह की एनर्जी होती है, वो किसके बराबर होता है, पावर और टाइम का अगर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये वर्क डन के बराबर होता है। इसी को हम इंटीग्रेशन के फॉर्म में कैसे लिखते हैं? इसी को इंटीग्रेशन के फॉर्म में हम इस तरह से लिखते हैं कि जो भी वर्क डन होगा वो integration of power into D T के बराबर हो जाएगा। पावर की वैल्यू हम यहाँ पर इस तरह से निकाल चुके हैं, तो इस वाले एक्सप्रेशन में जब हम पुट करेंगे तो यहाँ से dt से dt क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एक्सप्रेशन यहाँ से बनेगा L into I into D I. अब स्टार्टिंग में करंट क्या है, ज़ीरो है, और मान लेते हैं हमको I current यहाँ पर फ्लो करानी है, तो इस वाले इंटीग्रेशन को आप सॉल्व करेंगे, L बाहर आ जाएगा तो ये बन जाएगा zero to I into I into D I आ जाएगा, और I into D I का जो इंटीग्रेशन होता है वो आई स्क्वायर बाई टू आ जाएगा। तो यहाँ पर जो वर्क डन हो जाएगा वो हो जाएगा हाफ एल आई स्क्वायर, और यही वर्क डन हमारा किसके रूप में स्टोर हो जाएगा, एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से एक्सप्रेशन आ जाएगा W बराबर हाफ एल आई स्क्वायर, यही हमारा वर्क डन बैटरी का होगा और यही होगी energy storage, energy stored in inductor. ठीक है, यहाँ पर आपसे न्यूमेरिकल भी पूछा जा सकता है, आपको आई की वैल्यू गिवन होगी, एल की वैल्यू गिवन होगी, तो सिंपल आपका जो एनर्जी आ जाएगी उसका आंसर आ जाएगा जूल्स में। ठीक है, जूल्स में इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।